नमस्कार। LEARNING MANTRA के ऑनलाइन पाठशाला में आपका स्वागत है। आइए विभिन्न समाचार पत्रों में प्रकाशित उन सूचनाओं पर नजर डालते हैं जिनका सीधा सरोकार आपसे है। विभिन्न समाचार पत्रों में प्रकाशित तमाम सूचनाओं में आपके लिए पहली महत्वपूर्ण सूचना प्राथमिक शिक्षक भर्ती से है। हाई कोर्ट की लखनऊ बेंच ने राज्य सरकार बेसिक शिक्षा परिषद को आदेश दिया है कि वह 2018 में शुरू की गई प्रक्रिया के तहत सत्ताईस हज़ार सात सौ तेरह पदों के संबंध में सहायक शिक्षक भर्ती परीक्षा कराने के लिए तत्काल कदम उठाए। न्यायालय ने कहा है कि इस संबंध में कोई कानूनी बाधा न हो तो सहायक शिक्षक भर्ती परीक्षा का निर्णय दो माह में लिया जाए। न्यायालय ने मामले में अपील दाखिल करने वाले अभ्यर्थियों को अधिकतम उम्र सीमा संबंधी लाभ देने पर भी विचार करने का आदेश दिया है। न्यायालय ने आदेश दिया है कि सहायक शिक्षक भर्ती कराने में कोई बाधा हो तो इस संबंध में विस्तृत जानकारी अखबारों में प्रकाशित कराई जाए ताकि अभ्यर्थियों को पता चल सके कि ये परीक्षा क्यों नहीं कराई जा रही है। यह निर्णय न्यायमूर्ति राजन रॉय, न्यायमूर्ति ओम प्रकाश शुक्ला की खंडपीठ ने आलोक कुमार और अन्य समेत दर्जनों विशेष अपीलों पर साथ सुनवाई करते हुए किया गया है। ये अपीलें एकल पीठ के वर्ष 2018 के उस आदेश के विरुद्ध दायर की गई थी जिसमें 21 मई 2018 का शासनादेश निरस्त कर एकल पीठ ने सहायक शिक्षक भर्ती 2018 के न्यूनतम मार्क्स को सामान्य आरक्षित वर्ग के लिए क्रमशः 45-40 बरकरार रखने का आदेश दिया था। 21 मई 2018 के शासनादेश के तहत न्यूनतम मार्क्स को क्रमशः 33 और 30 कर दिया गया था। अपीलार्थियों का कहना है कि एकल पीठ के आदेश के बाद हुए सहायक शिक्षक भर्ती 2018 में इकतालीस हज़ार पाँच सौ छप्पन अभ्यर्थी ही सफल हो सके, लेकिन बचे हुए सत्ताईस हज़ार सात सौ तेरह पदों के लिए इसके बाद सहायक शिक्षक भर्ती नहीं कराया गया। राज्य सरकार परिषद की ओर से न्यायालय को बताया गया कि तमाम मुकदमों के लंबित रहने के कारण दूसरी सहायक शिक्षक भर्ती नहीं कराई जा सकी। इसके अलावा हाईकोर्ट की लखनऊ बेंच ने सर्वोच्च न्यायालय द्वारा दिए गए दिशा निर्देशों के अनुरूप स्कूलों में सुरक्षा उपाय न करने पर राज्य सरकार को आड़े हाथों लिया है। न्यायालय ने कहा है कि हमारे समक्ष भारी मात्रा में दस्तावेज प्रस्तुत कर दिए गए, लेकिन एक भी दस्तावेज में स्कूली संस्थानों के निरीक्षण की बात नहीं है। न्यायालय ने अविनाश मेहरोत्रा मामले में शीर्ष अदालत द्वारा दिए गए दिशा निर्देशों के अनुपालन के संबंध में विस्तृत जानकारी देने के लिए प्रमुख सचिव स्तर के अधिकारी को नियुक्त करने और उसे कोर्ट के समक्ष उपस्थित होने का आदेश दिया है।
अगली महत्वपूर्ण सूचना उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने उत्तर प्रदेश न्यायिक सेवा सिविल जज परीक्षा 2022 का संशोधित अंतिम परिणाम शुक्रवार को जारी कर दिया। संशोधन के बाद 30 अगस्त 2023 को जारी अंतिम परिणाम में चयनित किए गए दो अभ्यर्थी बाहर कर दिए गए हैं, जबकि दो नए अभ्यर्थियों को चयनित किया गया। हालाँकि आयोग ने इन चारों अभ्यर्थियों के बारे में आधिकारिक तौर पर कोई जानकारी नहीं दी है। आयोग ने पीसीएस जे 2022 का अंतिम परिणाम पिछले साल 30 अगस्त को जारी किया था। परिणाम से असंतुष्ट मुख्य परीक्षा में शामिल हुए अभ्यर्थी श्रवण पांडे ने हाईकोर्ट में याचिका दायर कर कहा था कि उसकी कॉपी बदल दी गई है। इसकी जानकारी उसे आरटीआई के द्वारा कॉपी देखने के बाद हुई। हाईकोर्ट के निर्देश पर मामले की जाँच कराई गई तो पता चला कि 25-25 के बंडल में रखी गई मुख्य परीक्षा की कॉपियों का बंडल बदल गया था, यानी कुल 50 अभ्यर्थी इससे प्रभावित हुए थे। आयोग ने मुख्य परीक्षा में शामिल सभी अभ्यर्थियों को बुलाकर जुलाई के अंत तक उनकी कॉपियाँ दिखाई और फिर 17 अगस्त को मुख्य परीक्षा का संशोधित परिणाम जारी करते हुए पाँच उन अभ्यर्थियों को इंटरव्यू के लिए सफल किया था जो योग्य होते हुए भी इंटरव्यू में शामिल नहीं हो सके थे। इनका इंटरव्यू करवाने के बाद शुक्रवार को अंतिम परिणाम घोषित किया गया। आपको बताते चलें, संशोधित अंतिम परिणाम जारी होने के बाद आयोग की भूमिका पर एक बार फिर सवाल उठ रहे हैं। सवाल इस बात को लेकर उठाया जा रहा है कि आयोग बाहर हुए और सफल हुए अभ्यर्थियों के नाम आखिर क्यों छिपा रहा है। संशोधित परिणाम में आयोग ने इसका उल्लेख करने के बजाय 303 चयनित अभ्यर्थियों की सूची ठीक उसी तरह से जारी कर दी है, जैसे पिछले साल 302 अभ्यर्थियों की जारी की गई थी। दोनों सूची देखने से एक बात और स्पष्ट हो रही है कि परिणाम संशोधित होने के बाद कई अभ्यर्थियों के रैंक में भी बदलाव हुआ है। इस पूरे मामले में दिलचस्प मामला ये रहा कि याची श्रवण पांडे का भी चयन नहीं हो पाया। आयोग ने 17 अगस्त को जिन पाँच अभ्यर्थियों को सफल घोषित करते हुए उनके रोल नंबर जारी किए थे, उनमें परिणाम को लेकर हाईकोर्ट में याचिका दाखिल करने वाले श्रवण पांडे का रोल नंबर भी शामिल था। शुक्रवार को जारी हुए परिणाम में यह पाँचों रोल नंबर नहीं दिख रहे हैं। स्पष्ट है कि इन पाँचों में से किसी का चयन नहीं हुआ। आयोग के सूत्रों का कहना है कि कॉपी बदलने से प्रभावित अभ्यर्थियों में वे अभ्यर्थी भी शामिल थे जो इंटरव्यू दिए थे, लेकिन चयन नहीं हो सका था। अनुमान लगाया जा रहा है कि जिन दो नए अभ्यर्थियों का चयन हुआ है, वो इसी तरह के कोई दो अभ्यर्थी हो सकते हैं। पिछले साल 302 लोगों को सफल घोषित किया गया था, जबकि अब 303 को सफल किया गया है। कहा जा रहा है कि एक अभ्यर्थी ने इस परीक्षा को लेकर सर्वोच्च न्यायालय में याचिका दाखिल की थी, इसलिए आयोग ने पिछले साल एक पद का परिणाम रोक दिया था। अब उसका परिणाम भी घोषित कर दिया गया है। इस वजह से संख्या 302 से 303 हो गई है।
अगली सूचना बिहार लोक सेवा आयोग से है। बिहार लोक सेवा आयोग की प्रधान शिक्षक, प्रधानाध्यापक और तृतीय अध्यापक नियुक्ति परीक्षा में शामिल अभ्यर्थियों को रिजल्ट के लिए थोड़ा इंतजार करना होगा। तृतीय अध्यापक नियुक्ति परीक्षा के लिए आरक्षण सीमा पैंसठ प्रतिशत के आधार पर तैयार किया गया था। पटना हाईकोर्ट के आदेश के बाद सामान्य प्रशासन विभाग ने आरक्षण की सीमा पूर्व की तरह 50 प्रतिशत करने का गजट जारी कर दिया है। इसके बाद आयोग ने शिक्षा विभाग को गजट के अनुसार आरक्षण रोस्टर प्रेषित करने के लिए पत्र लिखा है। आरक्षण से संबंधित रोस्टर की प्रक्रिया पूरी होने के बाद ही रिजल्ट का प्रकाशन किया जाएगा। अध्यक्ष परमार रवि मनुभाई ने बताया कि सर्वोच्च न्यायालय के आदेश और सामान्य प्रशासन विभाग से जारी पत्र के आलोक में ततवा तांती जाति के अभ्यर्थियों को अनुसूचित जाति के बजाय अति पिछड़ा वर्ग का लाभ देना है। ततवा तांती अभ्यर्थियों को श्रेणी में बदलाव के लिए 2 से 23 सितंबर तक अवसर दिया गया है। श्रेणी में संशोधन के लिए वेबसाइट पर लिंक उपलब्ध होगा। इसकी प्रक्रिया पूरी होने के बाद भी रिजल्ट का प्रकाशन किया जाएगा। आयोग द्वारा ली गई सभी परीक्षाओं का परिणाम 50 प्रतिशत आरक्षण सीमा के अनुसार ही किया जाएगा। अगली सूचना उत्तर प्रदेश सिपाही भर्ती परीक्षा से है। सिपाही भर्ती परीक्षा के चौथे दिन कड़े सुरक्षा प्रबंधों के बीच दोनों पालियों में लगभग सात लाख अभ्यर्थियों ने परीक्षा दी। शुक्रवार को भी पेपर लीक की कोई शिकायत सामने नहीं आई। चौथे दिन कुल दो लाख इकहत्तर हजार छह सौ सतहत्तर अभ्यर्थियों ने परीक्षा छोड़ी। प्रवेश पत्र डाउनलोड करने के बाद तेरह दशमलव नौ दो प्रतिशत अभ्यर्थी परीक्षा केंद्र नहीं पहुँचे। दोनों पालियों में चौरानवे संदिग्ध अभ्यर्थी पकड़े गए, जिनके फिंगरप्रिंट स्व आवेदन पत्र में भरे गए अन्य ब्यौरे आधार कार्ड से मैच नहीं हुए। ऐसे सभी अभ्यर्थियों से पहचान पत्र और स्व प्रमाणित पत्र लेकर परीक्षा की अनुमति दी गई। अगली सूचना मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के युवाओं को दिए जाने वाले सौगात से संबंधित है। फूलपुर विधानसभा उपचुनाव से पहले मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ युवाओं को बड़ी सौगात देने जा रहे हैं। बृहद रोजगार मेले में जहाँ 50 कंपनियाँ 5000 युवाओं को नौकरी देंगी, वहीं दूसरी ओर सीएम 10,000 युवाओं को टैबलेट और स्मार्टफोन प्रदान करेंगे। इफ्को परिसर में 3 सितंबर को आयोजित मेले का वह उद्घाटन भी करेंगे। हालाँकि अभी तक उनका प्रोटोकॉल नहीं आया है। कौशल विकास मिशन राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों और प्रशिक्षण एवं सेवा योजन निदेशालय के संयुक्त तत्वाधान में बृहद रोजगार मेले का आयोजन किया जा रहा है। कार्यक्रम में स्वरोजगार की विभिन्न योजनाओं के तहत 500 करोड़ रुपए से अधिक के ऋण और कृषि ऋण भी दिए जाएँगे। इसके लिए बैंकों की ओर से स्टॉल लगाए जाएँगे। चुनिंदा लाभार्थियों को सीएम ऋण का प्रतीकात्मक चेक देंगे। मेले में शामिल होने वाली कंपनियों और रिक्तियों की अंतिम सूची एक दो दिन में तैयार होने की बात कही जा रही है। इस मौके पर 60 शिक्षण संस्थानों के करीब दस हजार विद्यार्थियों को टैबलेट और स्मार्टफोन भी दिया जाएगा।
अगली सूचना लेखपाल भर्ती परीक्षा से संबंधित है। लेखपाल भर्ती परीक्षा 2022 में चयनित अभ्यर्थी तैनाती से पहले अब काम की बारीकियाँ जानेंगे। इसे लेकर लेखपालों का एक प्रशिक्षण कराया जाएगा। इसकी अवधि एक साल की होगी। छह महीने कक्षाएँ और छह महीना क्षेत्र में प्रशिक्षण होगा। अंत में लेखपालों की 700 अंक की परीक्षा होगी, जिसमें 50 प्रतिशत अंक पाना अनिवार्य होगा। प्रदेश के नौ मंडल में लेखपाल प्रशिक्षण केंद्र बनाया गया है। इन केंद्रों पर 9 सितंबर से प्रशिक्षण शुरू होगा। लेखपाल भर्ती परीक्षा 2022 में आठ हज़ार पचासी पदों के सापेक्ष सात हज़ार आठ सौ सत्तानवे परीक्षार्थियों का चयन हुआ था। चयनित अभ्यर्थियों को पिछले दिनों नियुक्ति पत्र भी दे दिया गया, लेकिन ये भी माना जा रहा है कि वर्तमान समय में कार्यशैली बदलने के कारण लेखपालों के दायित्व भी बदल गए हैं और उनकी जिम्मेदारियाँ भी बदल गई हैं। ऐसे में तैनाती से पहले उन्हें वर्तमान समय की कार्यशैली समझाने की जरूरत है। इसे लेकर आयुक्त राजस्व परिषद की ओर से शुक्रवार को एक पत्र जारी कर सभी मंडलायुक्त को प्रशिक्षण के लिए प्रबंध कराने का निर्देश दिया गया है। इसमें प्रत्येक मंडल में एक प्रशिक्षण स्कूल बनाया गया। जरूरत के अनुसार मंडलायुक्त की संस्तुति पर विद्यालयों की संख्या बढ़ाई जा सकती है। यहाँ प्रशिक्षण के बाद 700 नंबर की एक परीक्षा केंद्र के प्रधानाचार्य लेंगे, जिसमें 50 फीसदी अंक पाना अनिवार्य होगा। इस प्रशिक्षण के बावजूद वस्तुनिष्ठ प्रकार के प्रश्नों की परीक्षा होगी, जिसमें 700 में से 50 प्रतिशत अंक पाना अनिवार्य होगा। साथ ही साथ केंद्र के प्रभारी 20 अंक की परीक्षा आचरण और व्यवहार की भी लेंगे। अगली सूचना बिहार से संबंधित है। अब पशु चिकित्सकों की बहाली लिखित परीक्षा के माध्यम से की जाएगी। इसके लिए पशु चिकित्सक नियुक्ति नियमावली में संशोधन किया जा रहा है। पशु और मत्स्य संसाधन विभाग के अनुसार दो माह में नियुक्ति नियमावली में संशोधन कर फाइनल ड्राफ्ट जारी कर दिया जाएगा। नियुक्ति नियमावली में संशोधन प्रक्रिया लगभग एक वर्ष से चल रही है। नए प्रावधान के अनुसार पशु चिकित्सा महाविद्यालय से स्नातक डिग्री और इससे अधिक योग्यता वाले अभ्यर्थियों को पहले लिखित परीक्षा पास करनी होगी, फिर साक्षात्कार के बाद अंतिम रूप से चयन होगा। राज्य तकनीकी सेवा आयोग के माध्यम से पशु चिकित्सकों की बहाली की जाएगी। इसके साथ ही विभिन्न समाचार पत्रों में प्रकाशित खबरों का सिलसिला समाप्त हुआ, जिनका सीधा सरोकार आपसे है। वीडियो अच्छा लगा हो, आपके काम का हो तो लाइक कीजिएगा और चैनल पर पहली बार जुड़े हैं और सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि भर्ती और रोजगार से संबंधित सभी सूचनाएँ आपको समय पर मिलती रहें। जय हिंद।